नमस्कार दोस्तों, मैं आप सभी का चिर परिचित दोस्त उपस्थित हूं आप सभी की सेवा में एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। जी हाँ, इसकी सिर्फ एक चम्मच दो दिनों में फटी हुई एड़ी भरे तो बालों में रूसी हो तो उसे दूर भगाए। जी हाँ, कपूर ऑयल की हम बात कर रहे हैं। कपूर का प्रयोग हर घर में पूजा पाठ के लिए किया जाता है। कपूर या फिर कपूर का तेल बालों तथा त्वचा के लिए काफ़ी फायदेमंद होता है, अच्छा माना जाता है। यह जले कटे के निशान को भी ठीक करता है। आयुर्वेद में भी कपूर के तेल का प्रयोग काफ़ी ज़्यादा किया जाता है। कपूर घर में आसानी से पाया जाता है, इसीलिए आप इसे आराम से प्रयोग कर सकते हैं। पुरानी जोड़ों और दर्द से छुटकारा दिलाने के लिए कपूर एक उपयोगी औषधि है। कपूर के तेल को बनाने की विधि जान लीजिए। कपूर का तेल बनाना बहुत ही आसान है। वैसे तो यह बाजार में कैम्फर ऑयल के नाम से बिकता ही है, लेकिन आप घर पर ही इसे तैयार करना चाहते हैं तो नारियल तेल में कपूर के टुकड़े डालकर एक एयर टाइट डिब्बे में बंद कर दें। जी हाँ, अब आइए जानते हैं कपूर का बहुमूल्य प्रयोग और उसके फायदों के बारे में। मुहासे रोकने के लिए, जी हाँ, एक्ने, पिंपल और फिर उनके दाग काफ़ी आम सी समस्या है। कपूर का तेल चेहरे पर लगाने से मुहासों में कमी आती है तथा उनके दाग भी धीरे-धीरे कम होने लगते हैं। इसके अलावा कपूर हर तरह के त्वचा रोग को ठीक करने में भी मदद करता है। घाव और जलन के निशान मिटाए। जी हाँ, अगर हाथ आग से जल गया है या फिर उस पर खरोच इत्यादि आ गई है तो भी कपूर सहायक है। थोड़ा सा कपूर थोड़े से पानी में मिलाकर प्रभावित स्थान पर लगा लें। ऐसा कुछ दिनों के लिए करें और फिर कमाल देखें आप कि कैसे दाग हट जाते हैं। फटी हुई एड़ियों के लिए, जी हाँ, कपूर फटी हुई एड़ियों की दरार को मुलायम बनाकर उन्हें भर देता है। गर्म पानी में थोड़ा सा कपूर डालकर उसमें पैर भिंगोने के बाद स्क्रब करें और ऐसा ही कुछ दिनों तक करते रहें। इसके बाद एड़ियों पर एक अच्छी सी क्रीम लगा लें। जी हाँ दोस्तों, स्किन रैश और लालिमा दूर करती है ये। अगर आपकी त्वचा पर हर दिन लाल रंग के चकत्ते दिखाई देते हैं तो उसे ठीक करने के लिए कपूर को थोड़े से पानी में मिला करके पेस्ट बनाएं और प्रभावित स्थान पर लगाएं। ऐसा कई दिनों तक करके देखें, धीरे-धीरे आपको रिजल्ट मिलने लगेगा। बालों के लिए, जी हाँ, कपूर बालों के लिए भी अच्छा माना जाता है। कपूर के तेल को सुगंधित तेल के साथ मिक्स करके सिर पर लगाने से बाल दोबारा उगाते हैं और तनाव भी कम हो जाता है। यह बालों को जड़ से मजबूत बनाता है। आप चाहें तो तेल में दही मिला करके सिर में लगा सकती हैं, फिर एक घंटे के बाद बालों को धो सकती हैं। इससे आपके बाल मजबूत होंगे। जी हाँ, बालों को झड़ने से रोकती है ये। जी हाँ, कपूर के तेल से नियमित रूप से सिर की मसाज करने से बालों का झड़ना रुक जाता है। तो ये वो जानकारी थी दोस्तों जिसके सहारे आप अपने बालों को सुरक्षित रख सकते हैं। बालों को सुरक्षित रखने के लिए आपको करना क्या होगा कि बस ध्यान रखें कि बालों की सफाई अच्छे ढंग से करें और पैरों की, फिर इस ऑयल का इस्तेमाल करें।
इससे आपके हेयर बहुत ही फ्रेश हो जाएंगे। तो ये थी आज की जानकारी आप सभी के लिए। अगले एपिसोड में आप सभी के साथ जुड़ते हैं एक बेहद ही महत्वपूर्ण जानकारी को लेकर के। तब तक के लिए धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।